नमस्कार प्यारे साथियों, YouTube channel GK Wizard पर आप सबका स्वागत है। तो साथियों, इस वीडियो में आपको मैं बता रहा हूँ COVID-19 कोरोना वायरस के ऊपर AIIMS न्यू दिल्ली की रिपोर्ट क्या कहती है, क्या-क्या सवाल आपके दिमाग में कोरोना से लेकर उठ सकते हैं और उन सवालों के क्या-क्या जवाब हो सकते हैं, क्या हमें करना चाहिए, कैसे हमें इससे बचाव करना चाहिए, सभी सवालों के जवाब इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूं। AIIMS की तरफ से रिपोर्ट आई है, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली से ये रिपोर्ट आई है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं। और इसके अलावा मैंने मार्च महीने के करंट अफेयर्स की एक वीडियो अपलोड कर दी है जो कल ही अपलोड की गई है, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को ज़रूर देखें। एग्ज़ाम से रिलेटेड सभी क्वेश्चंस उस वीडियो के अंदर डिस्कस किए गए हैं जो आगामी एग्जाम्स में क्वेश्चन बनेंगे। तो कोरोना वायरस के वायरस के ऊपर हम बात कर रहे थे, तो इससे पहले कोरोना के ऊपर भी मैं दो तीन वीडियो डाल चुका हूँ, आगे भी आपको ऐसे ही वीडियो मिलती रहेंगी, पूरी जानकारी आपको कोरोना के ऊपर मिलेगी। तो यहाँ पर हमारा सबसे पहला सवाल ये उठता है, आखिर क्या है COVID-19? तो इसका जो आंसर दिया गया है AIIMS के द्वारा बताया गया है इसके बारे में, COVID-19 एक संक्रामक बीमारी है, यानी कि संक्रामक बीमारी है जो छूने से फैलती है, जो हाल ही में खोजे गए एक नए वायरस नोवल कोरोना वायरस के कारण फैलती है। तो इसका जो कारण है वो नोवल कोरोना वायरस है जिसकी वजह से ये फैलती है। अब यहाँ पर ये दिखाया गया कि ये आपके फेफड़ों को भी, फेफड़ों के ऊपर भी बहुत ज़्यादा असर करती है। आगे कैसे फैलती है ये बीमारी, तो किस प्रकार से ये बीमारी फैलती है इसके बारे में बताया गया है, तो बड़े ध्यान से सुनिएगा और क्या क्यों क्यों फैलती है इन सब कारणों से बचने की कोशिश कीजिएगा। जब इस बीमारी से पीड़ित व्यक्ति छींकता या खांसता है तो उसकी छींक और लार की बहुत सारी बूंदें हवा में फैल जाती हैं या ज़मीन और आसपास की सतहों पर गिर जाती हैं। इन सब बातों से रिलेटेड वीडियो में पहले ही आपको बता चुका हूँ, वो वीडियो भी आप देख सकते हैं, इससे ज़्यादा गहराई से उसमें बताया गया है। यदि कोई अन्य व्यक्ति छींकते या खांसते समय रोगी के पास खड़ा है या उन सतहों को छूता है जहां ये बूंदें फैली हैं और फिर अपने हाथों से चेहरे, आंखों या मुंह को छूता है तो वह संक्रमित हो सकता है। तो इसीलिए ये कहा गया है कि जितना ज़्यादा हो सकता है अपने हाथों से किसी भी चीज़ को न, मुंह को, अपने चेहरे को न छुएं।
यदि कोई व्यक्ति संक्रमित व्यक्ति से एक मीटर से कम दूरी के भीतर है तो संक्रमण फैलने की संभावना अधिक होती है। तो ये भी कहा गया है कि कम से कम एक मीटर की डिस्टेंस हमें आपस में बना के रखनी ज़रूरी है अगर इस संक्रमण से बचना है तो। हमारी सरकार इससे बचने के लिए भरसक प्रयत्न कर रही है, लॉकडाउन भी किया गया है, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग उसका पालन नहीं कर रहे हैं, जिसका असर ये होगा कि ये बीमारी बड़ी ज़्यादा मुश्किल स्थिति में हमारे देश को डाल सकती है। उससे आगे बताया गया है उस व्यक्ति का क्या होता है जिनमें इस बीमारी से पीड़ित होता है, यानी कि जो व्यक्ति इस बीमारी से पीड़ित होता है उसका कैसे क्या होता है। तो अधिकतर व्यक्तियों 80% यानी कि 80% जो आदमी है को किसी तरह के इलाज की आवश्यकता नहीं होती, वे स्वतः ही ठीक हो जाते हैं। ये बहुत अच्छी बात यहाँ पर बताई गई है। 80% आदमी जो होते हैं इस बीमारी से, इस वायरस से अपने आप भी ठीक हो जाते हैं। लेकिन कुछ व्यक्ति जो लगभग 20% आप मान के चलो 20% केसेज में ऐसा होता है कि अस्पताल जाकर इलाज करवाने की उनको आवश्यकता पड़ती है। बहुत ही कम व्यक्तियों को आईसीयू में इलाज की आवश्यकता होती है, जिसकी सिचुएशन कुछ ज़्यादा ही गंभीर होती है, कोई ज़्यादा सीरियस होता है तो उसके केस में आईसीयू में उसका इलाज किया जाता है। इसके अलावा बहुत अच्छी बात है, 80% चांसेस ये खुद ही ठीक होने के चांसेस इसके रहते हैं। आगे यहाँ पर बताया गया किस आयु वर्ग में यह बीमारी फैलती है, क्या क्या यह, यह बीमारी बच्चों में भी फैल सकती है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है यहाँ का ये पैराग्राफ। यह रोग सभी आयु वर्ग के में फैल सकता है, हर आयु वर्ग में यह रोग फैलता है, ये नहीं देखता कि ये बच्चे हैं, बड़े हैं, बूढ़े हैं। यह घर की, घर में बीमारी से पीड़ित अन्य व्यक्ति के माध्यम से बच्चों को भी फैल सकता है। बच्चों में संक्रमण आमतौर पर हल्का होता है। बुजुर्ग व्यक्ति एवं ऐसे व्यक्ति जिन्हें पहले से ही उच्च रक्तचाप, मधुमेह, कैंसर, हृदय व यकृत संबंधित रोग, उनमें यह रोग बहुत ही आसानी से फैल सकता है और घातक सिद्ध होता है। तो ये बताया गया जैसे कि कोई बुजुर्ग व्यक्ति होते हैं जितने भी, उनके अंदर अगर किसी को रक्तचाप की प्रॉब्लम है या फिर किसी को शुगर की प्रॉब्लम है, कैंसर की प्रॉब्लम है या कोई हार्ट का पेशेंट है, तो उन सबको ये बहुत जल्द, जल्दी अपने अंदर ले लेता है और उनको बहुत जल्द, बहुत जल्दी ये बीमार कर देता है और उनके लिए घातक भी सिद्ध होता है। आगे बढ़ते हैं। कोरोना वायरस किसी सतह या किसी वस्तु पर कितने समय तक जीवित रह सकता है, तो इसके बारे में मैं बता देता हूँ आप लोगों को। इसका कोई निश्चित अनुमान नहीं है कि COVID-19 वायरस किसी सतह पर कितनी देर तक जीवित रह सकता है। ये वायरस भी अन्य कोरोना वायरसों की तरह ही होता है।
अध्ययनों से पता चलता है कि ये वायरस कुछ घंटों के से कुछ दिनों तक बचा रह सकता है और यह अवधि सतह के आकार, प्रकार, तापमान एवं आर्द्रता पर निर्भर करती है। अगर आपको ये लगता है कि कोई जगह संक्रमित है तो उसे साधारण रोगाणुनाशक द्रव्य से साफ कर देना चाहिए और स्वयं एवं औरों को सुरक्षित रखने में सहायता करनी चाहिए। अपने हाथ, हाथों को अल्कोहल आधारित द्रव्यों से हाथ साफ करें या उन्हें साबुन और पानी से धोएं। अपनी आँखों या मुंह या फिर नाक को छूने से बचें। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हाँ, अगर आपके हाथ कहीं पे किसी से आप हाथ मिलाते हो या फिर आपके हाथ अगर संक्रमित हैं तो पहले आप उन्हें साबुन से धोएं, तभी आप अपने चेहरे को छुएं। आप ये अन्यथा अपने चेहरे को मुंह, नाक या कान कहीं पे भी छूने की कोशिश ना करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा घातक ये साबित हो रहा है और आगे भी बहुत ज़्यादा घातक ये साबित हो सकता है। इसके अलावा ये लकड़ी पर कितना टाइम रहता है और प्लास्टिक पर कितना टाइम रहता है, स्टील पर कितना टाइम, इन सब के बारे में मैं इससे पहले वाली वीडियो में आपको बता चुका हूँ। इसका उद्देश्य दूषित सतह से आपके हाथों और चेहरे, मुंह, आंखों तक संक्रमण को रोकना है। इस तरीके से आपको इसलिए ये बताए जा रहे हैं। तो साथियों, ये थे कोरोना वायरस से जुड़े हुए कुछ सवालों के जवाब। इसे आगे वाली वीडियो में आपको बताऊंगा रोग के एक सामान्य लक्षण क्या हो सकते हैं। अगर किसी को लक्षण नज़र आते हैं तो सबसे पहले उसे क्या करना चाहिए, कौन सी दवाई लेनी चाहिए और क्या-क्या हमें प्रिकॉशन यूज करने चाहिए, इसके बारे में क्या-क्या जो झूठी अफवाहें हैं वो फैलाई गई हैं, उन सब के बारे में आपको इससे आगे वाली वीडियो में बताऊंगा। तो साथियों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें और साथ ही कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you.